हेलो, इस वीडियो में आज हम फार्मूला टैब के Formula Auditing Group के बारे में जानेंगे, जिसमें कि हम सीखेंगे trace precedents के बारे में, Trace Dependents के बारे में, Remove Arrows के बारे में, शो फार्मूला के बारे में, error checking के बारे में, evaluate formula के बारे में और WatchWindow के बारे में यहाँ पे सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फर्स्ट को करेंगे trace precedents. इसका यूज़ हम तब करते हैं जब हम ये पता करना चाहते हैं जो वैल्यू हमारे पास आई हुई है ये किन किन वैल्यूज़ की सम से आई हुई है, तब हम ये पता करने के लिए trace precedents का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे वैल्यूज़ लिखेंगे, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये वैल्यूज़ हमने यहाँ पे लिखी, ये वैल्यूज़ हमने यहाँ पे लिख दी। लिखने के बाद अब हम इनका सम करेंगे। तो सम यहाँ पे करेंगे हम, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, और ये सम का फार्मूला, ये सम यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये रेंज सेलेक्ट करेंगे जिनका हमने सम करना है वैल्यूज़ का, ये रेंज सेलेक्ट की, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये 20 आ गया। तो ये जो 20 आया हुआ है, अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जो वैल्यूज़ आई हुई है यहाँ पे, ये कहाँ से आई हुई है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, trace precedents इसका यूज़ करते हैं। तो पहले क्या करेंगे, हम 20 यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद trace precedents यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो रेंज हमने सम के लिए सेलेक्ट की थी ये सारी रेंज यहाँ पे सेलेक्ट हो गई है। और ये बता रहा है कि ये जो 20 आया हुआ है ये इन वैल्यूज़ से सम करके आया हुआ है। एक और यहाँ पे एग्जांपल करके देखते हैं। तो यहाँ पे हम कोई वैल्यूज़ लिखते हैं, जैसे सपोज करो यहाँ पे 18 ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे लिखा हमने 20, इसके बाद यहाँ पे लिखा 25, ये वैल्यूज़ हमने यहाँ पे लिखी। लिखने के बाद अब हम यहाँ पे इनका सम करेंगे। तो सम हम ये सम फार्मूला से नहीं करेंगे, यहाँ पे दूसरा मेथड यूज़ करेंगे। इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद हम यहाँ पे ये वैल्यूज़, पहले ये वैल्यूज़ इसको लेंगे, फिर प्लस लगाया, फिर इस वैल्यूज़ को लेंगे, फिर प्लस लगाया, फिर इस वैल्यूज़ को। ये फार्मूला लगाने के बाद हम एंटर प्रेस करेंगे, 63 ये सम होके यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे सेकंड मेथड यूज़ किया। अब हम ये देखना चाहते हैं कि ये कहाँ से आया हुआ है, तो हम यहाँ पे 63 इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे trace precedents यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो ये जो 63 आया हुआ है ये हमें वैल्यूज़ बता रही है कि ये इसका सम है 18 का, 20 का और 25 का। इसके बाद यहाँ पे ये जो दूसरा है हमारे पास वो है Trace Dependents. तो Trace Dependents ये क्या होता है, इसका यूज़ हम तब करते हैं जब हम ये पता करना चाहते हैं कि ये जो सम करके जो वैल्यूज़ आई हुई हैं ये किन किन वैल्यूज़ का सम है, तो हम इसको देखने के लिए trace dependents का यूज़ करते हैं। तो trace dependents में हम ये जो वैल्यूज़ है ये चेक करेंगे। जैसे ये यहाँ पे थ्री लिखा हुआ है, तो ये जो थ्री है ये किसके डिपेंडेंट्स है इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पे थ्री इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे trace dependents यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये जो बता रहा है कि ये जो थ्री है ये डिपेंडेंट्स है ट्वेंटी के। अब ये फोर चेक करना चाहते हैं, फोर पे क्लिक करेंगे। फोर पे क्लिक करने के बाद trace dependents, तो ये देखो ये बता रहा है कि ये ट्वेंटी के डिपेंडेंट्स है। अब टू पे क्लिक करेंगे, इसको trace dependents करेंगे, ये देखो इससे डिपेंडेंट्स है। अब सिक्स, तो सिक्स पे क्लिक किया, trace dependents, तो ये सिक्स जो है इसके डिपेंडेंट्स है। तो इस तरह से हम ये चेक कर सकते हैं कि ये जो वैल्यूज़ है किसके डिपेंडेंट्स है। तो इन एरोज़ के ज़रिए हम इसको चेक कर सकते हैं कि ये किसके डिपेंडेंट्स है। इसके बाद Formula Auditing में अगला जो है वो है Remove Arrows. ये जितने भी एरोज़ यहाँ पे लगे हुए हैं अगर हम इनको हटाना चाहते हैं, ये देखो ये भी लगे हुए हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Remove Arrows यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, Remove Arrows पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जितने भी एरोज़ यहाँ पे लगे थे ये सभी एरोज़ यहाँ से रिमूव हो गए हैं। इसके बाद अगला है शो फार्मूला। अगर हम ये फार्मूला चेक करना चाहते हैं कि ये जो ट्वेंटी है, ट्वेंटी में कौन सा फार्मूला लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, ट्वेंटी पे क्लिक करेंगे। तो ये चेक करना चाहते हैं कि यहाँ पे फार्मूला कौन सा लगा हुआ है, तो हम सीधा यहाँ पे शो फार्मूला यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फार्मूला लगा हुआ है, सम, ये रेंज आ गई। ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज सेलेक्ट की थी, तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि यहाँ पे सम फार्मूला लगा हुआ है। इसके बाद ये जो आगे वैल्यूज़ है इनका भी देखना चाहते हैं कि यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगा हुआ है, तो हम ये स्क्रॉल बार ये आगे करेंगे। ये देखो आगे किया, आगे करने के बाद ये जो एटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ थी, तो इसमें ये जो फार्मूला लगा हुआ है, ये फार्मूला लगा हुआ है G three plus H four plus G five, ये फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है। तो एक्सेल में अगर हम ये चेक करना चाहते हैं कि यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, Formula Auditing Group में जाएंगे और यहाँ पे शो फार्मूला पे क्लिक करेंगे, तो हमें यहाँ पे फार्मूला दिखाई देगा कि ये फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है। इसके बाद अगर हम ये फार्मूला नहीं देखना चाहते हैं, इसका टोटल यहाँ पे देखना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पे शो फार्मूला पे क्लिक करेंगे। ये देखो शो फार्मूला पे क्लिक किया, ये जो यहाँ पे सम होके आया हुआ है यहाँ पे आ जाएगा। स्क्रॉल बार को यहाँ पे किया तो ये देखो इसका टोटल ये है, इसका तीनों का टोटल ये है।
इसके बाद आगे हम ये चेक करना चाहते हैं कि यहाँ पे कोई एरर तो नहीं है, ये जो फार्मूला लगा था यहाँ पे कोई एरर है, या यहाँ पे ये जो फार्मूला लगा हुआ है यहाँ पे कोई एरर है। तो हम क्या करेंगे, एरर को चेक करने के लिए error checking यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे मैसेज आ गया कि error check is complete for the entire sheet, यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद इसके बाद सपोज करो यहाँ पे मैं कोई एरर कर देता हूँ, जैसे यहाँ पे 18 है तो 18 यहाँ पे टी लिख देता हूँ। ये 18 टी, टी लिखने के बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे एरर आ जाएगी। इसके बाद हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये जो एरर आई हुई है ये कैसे आई हुई है, कहाँ पे आई हुई है और इसको ठीक कैसे करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे error checking यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद error checking डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है शो कैलकुलेशन स्टेप्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये बता रहा है कि एवेल्यूएशन, ये देखो 18T plus twenty plus G five, हमने जो है यहाँ पे वैल्यू में 18T लिख दिया है, तो ये यहाँ पे एरर है। तो हम इसको यहाँ से सही करेंगे। तो यहाँ से इसको क्लोज़ किया। क्लोज़ करने के बाद ये error checking डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है एडिट इन फार्मूला बार, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो तीन वैल्यूज़ थी यहाँ पे हाईलाइट हो गई हैं। ये 18T यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। ये डबल क्लिक करने के बाद यहाँ से टी को डिलीट किया। डिलीट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे रिज्यूम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ये ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से एरर हट गई है और ये जो इन तीन वैल्यूज़ का सम था यहाँ पे सम होके आ गया है 63। अगर हमारी वैल्यूज़ में कोई एरर आ जाती है तो इस तरह से हम उस एरर को चेक कर सकते हैं और उसको सही कर सकते हैं। इसके बाद हम ये अगली कमांड को करेंगे evaluate formula. तो evaluate formula ये ये चेक करता है, जैसे यहाँ पे 63 ये टोटल यहाँ पे आया हुआ है, तो ये ये चेक करेगा कि ये टोटल किन किन वैल्यूज से आया हुआ है और यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगा हुआ है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद evaluate formula पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे evaluate formula डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद ये देखो यहाँ पे बता रहा है कि यहाँ पे G three plus H four plus G five ये फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये करने के बाद हम यहाँ पे एवेल्यूट करेंगे। ये देखो ये आ गया। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद फिर क्लिक किया, फिर यहाँ पे क्लिक किया और फिर यहाँ पे एक बार फिर क्लिक किया। तो ये देखो यहाँ पे 63 ये यहाँ पे आ गया।
कि ये जो है यहाँ पे ये फार्मूला लगा था, फार्मूला की वजह से यहाँ पे 63 यहाँ पे आया हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं कि ये जो टोटल यहाँ पे आया हुआ है किन किन वैल्यूज़ का यहाँ पे टोटल है और यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगा हुआ है। तो evaluate formula के ज़रिए हम यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ से क्लोज़ किया। इसके बाद यहाँ पे हम शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद Formula Auditing Group में अगला जो है वो है वॉच विंडो। तो वॉच विंडो का यूज़ क्यों होता है, ये कब यूज़ की जाती है? तो वॉच विंडो का यूज़ हम तब करते हैं, सपोज़ करो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, यहाँ पे ये सब्जेक्ट है इंग्लिश, मैथ्स, हिंदी, साइंस, और हम ये चाहते हैं कि ये जो इंग्लिश के यहाँ पे मार्क्स यहाँ पे नीचे दिए गए हैं ये हमें शीट नंबर सेकंड में भी दिखाई दे, शीट नंबर थर्ड में भी दिखाई दे, शीट नंबर फोर में भी दिखाई दे और सभी शीट्स में ये नंबर दिखाई दे। तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, वॉच विंडो का यूज़ करेंगे। ये देखो यहाँ पे वॉच विंडो पे क्लिक किया। वॉच विंडो पे क्लिक करने के बाद ये वॉच विंडो डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद अब हम ये इंग्लिश जो सब्जेक्ट है इनके ये जो नीचे मार्क्स है इन मार्क्स को हम सभी शीट्स में देखना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, ये सारे सेलेक्ट करेंगे। तो सेलेक्ट करने के लिए पहले हम यहाँ पे वॉच विंडो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे ये जो मार्क्स है इनको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज सेलेक्ट की, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद इसको यहाँ पे ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये नंबर ऐड हो जाएंगे। ये देखो 55, 65, 89, 88, 84, 85, तो ये यहाँ पे दिए गए हैं, ये सारे नंबर यहाँ पे आ जाएंगे। आने के बाद अगर हम ये शीट नंबर सेकंड में देखना चाहते हैं तो ये देखो शीट नंबर ये वन है, ओपन की हुई है। शीट नंबर सेकंड यहाँ पे क्लिक किया तो सेकंड में भी ये वॉच विंडो यहाँ पे आ गई है। ये देखो ये सेकंड में भी वॉच विंडो ओपन है। इसके बाद ये देखो ये शीट नंबर थर्ड है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये शीट नंबर थर्ड है, यहाँ भी ये ओपन है वॉच विंडो। इंग्लिश के ये जो नंबर है जो शीट नंबर वन पे दिए हुए है वही हम यहाँ पे भरेंगे। तो यहाँ पे ये देखो 55 है पहले, यहाँ पे 55 ये लिखा, 55 के बाद यहाँ पे 65 ये लिखा, 89, 89 के बाद है 88 ये लिखा, 88 के बाद है 84, ये 84 लिखा, 84 के बाद है 85, तो ये 85 लिखा। तो इस तरह से वॉच विंडो हमें ये हेल्प करती है कि हमें बार बार शीट नंबर वन पे नहीं जाना पड़ता है। ये जो वॉच विंडो होती है ये सभी शीट में ओपन होती है। तो ओपन होने के बाद अगर हम इसको क्लोज़ करना चाहते हैं तो सीधा हम यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ये वॉच विंडो चली जाएगी। तो इस वीडियो में हमने trace precedents, trace dependents, remove arrows, show formulas, error checking, evaluate formula और वॉच विंडो के बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।